अरे मुखमंत्री जी, 15 साल आप लोगों को हो गया राज करते हैं, आप ही मुखमंत्री रहें, अब बिहार फिर भी सबसे ज़्यादा गरीब है, तो इसका दोशी तो आप है, और आप विशेश राज का दर्जा किस से मांग रहे हैं, रसिया के राश्पती से मांग रहे हैं, पुतीन से, तहरेला सरकार बाभारत सरकार, तहरेला सरकार बाभिहार सरकार, जुटाओं के नौट अंकी, मतलब जनते कोई लग बेवकूप सबजा है, अब बताओं, एक दूसरे को गाली गलोज कर रहा हैं, बांच पे, उपस्तेत, पार्टी के हमारे सभी विधायक, पू प्रत्याशी, पार्टी के हमारे जिलाद ध्यक जी, राष्ट जनत अदल के उमिदवार, खबू खिरर जी, और सभी पार्टी के पददिकारी कारे करता, यहां उपस्तित है, मीडिया के दोस्तों, बैट जई ना, और सभी जन प्रतिनीधी, मोखिया जी, वाट सदस, जिला परिशद, सदस, पंच, सरपंच, जितने लोग यहां उपस्तिते हैं, हम सब का, आज के नामंक्यन समरों में, आप सब लोगों का स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं, और, मुझे पूरा विश्वास है, कि इस बार, जो लोकल बॉड़ी, मल्सी का चुनाओं हो रहा है, सीता मरी से लाल्टेन का जंडा लहराएगा, आप सब लोग देखिए, पिछला चुनाओं में सब लोगों ने, मिल करके मेहनत की आरशिरवाद दिया, और बिहार की सबसे बड़ी पार्टी के रूप में रास्टे जंतदल है, और से पार्टी ही नहीं, बल्कि हम लोगों ने तो एक सरकार बनाने का काम किया था, लेकिन कुछ लोग चोड दर्वाजे से आकर के, भैमानी करके, सत्ता में काबिज हो गया, चार-पार्ट सीट इधर से उधर कर दिया, अब सत्ता में आगे हैं, तो अभी हम आ रहे थे, तो सुनने में आए हैं, बिहार विधान सभा में, कि अध्यक्ष बिहार विधान सभा, और मुख्य मंत्री जी में तना तनी हुई है, बहस बाजी हुई है, जो कि इतिहास पे हम लोगों ने नहीं देखा था, जहां मुख्य मंत्री सदन के अंदर, बिहार विधान सभा के अध्यक्ष में तना तनी हुई हो, आप देखिए, कहीं किसी का सुनवाई नहीं हो रहा, करवाई नहीं हो रहा, यह सरकार कैसे चल रहा है, पता ही नहीं चल रहा, कौन चला रहा है, समझ में नहीं आ रहा, बीजेपी के लोग जेदियू को बलेम करते हैं, जेदियू के लोग बीजेपी को बोलते हैं, बिहार विधान सभा के स्पीकर की सुनवाई नहीं हो रही, मंत्री इस्तीफा दे देते हैं कोई किसी से खुश नहीं है कोई आप देखेगा हर एक बयान भाजी जो है एक दिश्वरे को कोश्टे कमें सारा समय लोग बिताने का काम कर रहा बिहार में चाहे चोर दर्वाजे से आईवी सरकार हो लेकिन काम पे ध्यान देना चाहिए था बेरोजगारी हटाने की ले कदम उठाने चाहिए थे कार खाने लगाने चाहिए थे महेंगाई कम करना चाहिए था किसान को खाद यूरिया नहीं मिल रहा महेंगाई कम करो किसानों किस्तिती को आई को दुगुना करो सिच्छा चिकिच्छा विश्वद्याले किस्तिती को बहतर करना चाहिए तो यहां मौझूदा सरकार आपस में लड़के रहे सारा समय जो है बरबाद करने का काम करना आप देखेगा जन्प्रत्रिंदियों का कोई मान असमान इस मौझुदा सरकार में नहीं मिल रहा चारो तरब से अफसर साही जो है वो लागू हो चुकी है अफसर साही लागू हो चुकी है बताओ बिहार विधान सभा के स्पीकर कहते हैं कि मेरा थानेदार भी नहीं सुनता है बिहार सरकार में कई मंत्रियों ने स्टीफ़ा दे दिया कि आप अधिकारी बड़े बड़े तो सुनते ने चप्रासी भी ने सुनता आप समझ जाएं यहां पंचायत के कितने लोग हैं यहां जन प्रतिनिदी लोग जम मंत्री, MP, बिहार विधान सभा के स्पीकर की सुनवाई नहीं हो रही मान सम्मान नहीं मिल रहा तो आप जो प्रतिनिदी हैं उनको यह सरकार में रहने वाले अधिकारी के मान सम्मान देने का काम करेंगे इसलिए आप सब लोगों से हम अपील करने आये हैं कि एक एक वोट जो है आप जो है खबू खिरर जी को दे करके लालू जी के हाथ को मजबूत करने का काम कीज़े कि पिछला चुनाओं में हम बोले कि हम 10 लाग सरकारी नौकरी देंगे तो यह एंडिये वाला बोला कि 19 लाग देंगे पूछो तो जारा 19 लाग कहां है कहां गया 19 लाग रोजगार रहे भाई दीती आयो का रिपोर्ट है उसमें हर सुचकांक में बिहार फिसदी राज है हर चाहए पढ़ाई लिखाई गरीबी में सबसे जादा बिहार गरीब हर दूसरा परिवार बिहार का पलाइंड करता है यहां इस्पताल की विवस्था तो आप लोग जान रहे पूरी तरीके से बदहाली है कोई काम ने ओड़ा एक कार खाना नहीं सबसे पढ़ादे वाले लोग जो डिगरी धाली लोग है उस सबसे जादा बेरुज़कार है कहीं कोई कार खाना नहीं लग रहा है महंगाई इतनी जादा हो गई है ब्लोग थाने में चले जाए ब्रस्ट अचार इतना दाना बढ़ गया है कि बिना भ्रस्ट अचार के कोरो काम नहीं ओड़ भलॉक ठाना में बिड़ा-पैचन लोगों को नहीं मिलना अ जो है ओऒंशन नहीं मिलना लोगों को बैमारी हो तो कोई काम अगर इस सरकार ने डेर साल हो गया अगर कोई किया हो तो बता दो बोलता कि साथ निश्चे में बड़ा काम किये है 90 फीसदी जल जो है नल से आ रहा है बताईए तो ब्रस्ट अचार हुआ है कि नहीं हुआ है के वर लूट और लूट हुआ है और कोई काम नहीं हुआ और यही केद्र सरकार का हम नहीं बोलते हैं केद्र सरकार का नीति आयोग है उसने रिपोर्ट दिया कि भिहार सबसे फिसड़ी है तोन पताव जो 15-16 ब कि सरकार है अंडिये की बोलता है डबल इंजन है हम कहते हैं ट्रबल इंजन है अब पता हो कि ये कि कहते हैं नीतीश कुमार जी कि अब नीतिय आयोग ने बोल दिया है कि सबसे गडीव राज है फिशड़ी है तो हम को विशेष राज का दरजा दे दे भाजपा के लोग बोलते हैं कि विशेष राज का दर्जा की जरुवते नहीं अब आप बताए बिहार का सरकार और भारत का सरकार NDA का ही ना है नितीजी के मंत्री है कि नहीं भारत सरकार में यानि पार्टनर हो गए यहां भाजपा वला है कि नहीं तो एक हो कहता है बिहार को विशेष राज का दर्जा दे दे क्योंकि गरीब हैं पिछड़े हैं अरे मुखमंत्री जी पंदराथ साल आप लोगों को हो गया राज करते हैं आप ही मुखमंत्री रहें अब बिहार फिर भी सबसे ज़ज़ा गरीब है तो इसका दोशी तो आप है और आप विशेष राज का दरजा किससे माग रहे है राषिया के राश्पती से माग रहे है पुतीन से तहरेना सरकार बाब्हारत सरकार तहरेना सरकार बाबिहार सरकार जुटा हूं कि नटांकी मतला जनते कोई लोग बेवकूप, सब जाए, अब बताओ, एक दूसरे को गाली गलोज कर रहा है लो, अनि ती जी यात्रा पे निकलते हैं, कौन सा यात्रा भाई? समाज सुधार यात्रा तो बिना मुख मंत्री रहवे कोई भी नेता कर सकता है लेकिन मुख मंत्री अगर है तो बताओ मुख मंत्री जी को आधिकारी सुधार यात्रा पे जाना चाहिए था सिस्टम सुधार यात्रा पे जाना चाहिए था बेरोजगारी हटाओ यात्रा पे जाना चाहिए था, गरीभी हटाओ यात्रा पे जाना चाहिए था, ब्रस्टचार हटाओ यात्रा पे जाना चाहिए था, अधिकारियों कर नकल कस्ता चाहिए था, तो ही चले है, समाश उधर, चली अच्छी बात है, सब लोग चाहते हैं जोगरी पर्मनेंट मिला है यह नहीं, सेलरी मिली देरा, टीचर लोग के, और टीचर लोग, बच्चा लोगो के पढ़ाएगा कि खिचिडी बनाएगा दारु आले के डूंडेगा, टीचर का काम है पढ़ाना, भावी इसको बहतर कर दा, तो वो नहीं, तो एगो हेलिकॉप् तो दारुवा कितना भेटाया है, कितना दारुवा हेलिकॉप्टर पकड़ा, अच्छी बात होती पकड़ता तो, लेकिन आपको नहीं लगता है, जितना फिजूल खर्चाई करा रहे हैं, हेलिकॉप्टर जितना घुमाई ही, खाली दारुपकरने के लिए, अगर उतना में चार-पांच को स्कूल अश्पताल नहीं बन जाता, केतना लोग का रिक्त परावा है, हर विभाग में, शिक्छा विभाग में, चिकित्सा विभाग में, इंजिनरिंग डिपार्टमेंट में, शिक्छा विभाग में, भाई भाई लाग सरकारी नौकरी खाली है, रिक्त है नहीं किया, आप देखिएगा, ऐसा कौन सा काम ही लोग कर रहे हैं भाई, पेपर पता हो, दो हजार तेरा का बाहली अब तक जो है निकला, अब तक नहीं भड़ा गया, दो हजार तेरा में सोचे जो भड़ा होगा, उसका बोलता है, वो आता है लोग हमारे पास, कि भाई तो हम बोले थे पिछले में, चिंता मत करो, पिछला चुराओ में हम बोले थे ना, कि अगर मेरी सरकार बनेगी, तो जिसका उमार भी खतम हो गया, जो भड़ा था समय पे, अगर BPSC की गलती है, भरती नहीं हूँ ये सरकार की गलती, तो उसको भी हम नोकरी देने का काम करे यही जो मोदी जी का नारा लोग लगाता था, दो हजार चाऊदा में, आज लो हजार चोड़ाइन का कि है कि इतना साल हू गया था tumor 20 जो षेन का लड़का तो जो ब minimize bush लो चल क्लर का लड़का, रभडगा संधाने कामी जी मोदी जी मोदी जी आंगे ये तो दो करो रुजा कर देंगे उसका तो सरकारी नौक लेके निकल गया कि निकल गया के निकल गया कि झेल अ kraa गय जो भी बात हो नेकिन कुई पडिक्षा भंकसे नहीं होता मेरिट वाला को नहीं मिलता जो चंदा चरहा देता हम Zu एक ज loti दिया बंवगते हो जाता है इन एक वेचेन पेपर सब जगा लिग कर जाता है, मैट्रीक का हो ये इंटर का हो लिग करता है और हमको तो ही नहीं समझदना कि सन्नी लिओनी कैसे पास कर जाती है मैट्रीक और अब ऐसे चलता है सरकार तो भाई हम ज्यादा कुछ नहीं कहेंगे हर जगह हत्या पर्हान लूट हो रहा है सब जगह देख रहा है हम पार्टी में जितने लोग मंच पे हैं सब ही विधायक लोग हैं यहां सब लोग आये हुआ है सब लोग को बोलने का मौका मिलना चाहिए था लेकिन आप जानी रहे हैं आज 14 तारीक के बड़ा शुब दिन है और हम लोग 24 सीट पर लग रहे हैं तो आज 16 जगह नमांगे लोग कर रहा है और हम पटना से चले वैसाली होके फिर पस्षिमी चंपारन, पूर्वी चंपारन, सीता मड़ी, अब जाएंगे मुजफर पूर्ट, फिर जाएंगे मुंगे, फिर जाएंगे कटिहार, इकोना से उकोना, तो इसलिए समय कम है, इसलिए हम आते ही हम बोलने लगे, लेकिन पार्टी के जितने भी यहां पदधिकारी नेता कारिकरता है, सब लोगों को मेहनत कर नेकी जरुवत है, यह कोई खबू खिरर जी का चुनाओ नहीं है, यह जितना इनका चुनाओ है, उतना आप का भी चुनाओ, उतना मेरा भी चुनाओ है, उतना आप सबों का भी चुनाओ है, क्योंकि पार्टी चुनाओ लगी है, यह पार्टी चुनाओ लगी है, पार्ट इधार हों ओ करेंगे उनने ले लू, तो सब पे लजर है, कोई सोचता है कि हम नहीं देखते हैं, नहीं समिशा करते हैं, या बोलते नहीं हैं, तो इसका ही मतलब नहीं कि हमको पता नहीं, उसलिए हम सब लोगों से अपील करेंगे कि कोई हेरा फेरी नहीं पार्टी लाइन पे सब लोगों को काम करना है और जब हमें जिम्मेवारी मिली है पार्टी की तो अगर कोई गरबरी करेगा तो हम उसको बक्सेंगे नहीं जाहे कोई कितना भी बड़ा नेता क्यों ना हो कोई कितना बड़ा नाम क्यों ना हो ऐसे लोगों की हमको जरुत रही जो पार्टी में रह के पार्टी को दीमा के तरह खाने का काम करते है अब तो काम के आकलन पे ही सदिस्ता भ्यान भी चल रहा है काम के आकलन पे ही सब लोगों को पताधिकारी बनाया जाएगा तो हम सब लोग आप लोगों से भी अप्ली करते हैं किसी की कोई पसंद है किसी की कोई पसंद है किसी की कोई पसंद है लेकिन सीटुवा एकेना है अरे बिधान सभा में कितना है 243 तो 243 ना लड़ेगा तो उसलिए कहते जो निर्दे होगे विचार धारा नीती सिद्धान इस पे हम लोगों को अब यह बीजेपी का लोग तो नफराद फ्यलाता है आज तक हम लोगों ने सब्जोता नहीं किया किकशने के ना कहीं हम लोगों में हम लूगों के नाम पर घजाठ नाम यह बटते है अधिन नफरत ने वालों कि सुनटे है नहीं सुनन चाह्या और हो जानता है उसको क्यूंबोट बिल रहा यादि अब यहां बी चाहिं कि अध्रिवरोजगाडी कि वह इत्किंदा पलाइ के नाम पे नफरत फ्यला देंगे हिंदु-मुसल्मान करा देंगे तो उनको भोट बिल जाएगा इसलिए मुद्दे की बात निकर देते लोग उसलिए हम सब लोगों को मुद्दे की बात करने चाहिए मुद्दे पहराना चाहिए अरे सरकार है तो पूछो का मेरा उनीशलक रोजगार क्योंने दे रहे हो क्योंने सिक्षा सुधा रहे हो क्योंने ब्रस्टा चार बिटा रहे हो क्योंने पलाइड रोकते हो और इसलिए सवाल पूछिए सवाल आज के लोग कम कर दिये पूछना केवल फेस्बुक पर ही नहीं सवाल पूछिए आगपा के लोग आए हैं सरकार के लोग आएं मुख्यमंत्रिया हैं तो सवाल पूछ रहा होता है उसलिए आप सब लोग तो मौका है जो हम लोगों के सरकार को नहीं आने दिया चलकपट से बारे हज़ार के हमारा उसका गर्बंदर में डिप्रेंस था पुरे बीहार में हमको मिला एक लुग छपन लाग उसको मिला एक लो शपन लाग बाड़ा हजार उभी बैमानी के बाग आज तो ये मोका है जो जनादेश का अप्मान किया अप लोगों का ये मौका मिला है सरकार के मूँपे तमाचा मानने का उसको बताओ उसको बोलो हम तुमको नहीं जिताएंगे हम तुमको हडा के भेज रहें दुबड़ा आओगे तो 19 लाग दोगे तभी हम कुछ करेंगे वनना नहीं प्रैसर बनेगा की नहीं बनेगा तो हम ही अकेले लड़ेंगे रहा लोग के नौकरी के लिए हम ही अकेले लड़ेंगे बल कौन देगा ताकत कौन देगा आप ना दोगे और देख लीजे हम तो एक मौका धून रहे थे पिछले बार आप लोगों ने दे भी दिया था लेकिन फिर भी आप लोग को हमें तरह क्याना चाहते हैं मेरा बस एक कर्मान है एक बढ़ हमको अगर मौका मिले तो बिहाद से बेरोजगारी को हम खतम करने का काम करा है तो आप लोग का साथ है कि नहीं है जतने यहां मद्दाता लोग है जनता है अपने अपने जनप्रत्र निर्दी से अपील किजे कि राष्टी जनतादल के उमिद्वार को वोट देने का काम करें और कुछ लोग है खड़ा किये हुए भोट कटुआ चाहता है कि बाटे अरे बैस सबसे बड़ी शक्ति हम है हमारी पार्टी है कि इधर बटना नहीं है गरबर नहीं होना है कुछ लोग थोड़ा सा बल लगा देते तो बैमानी भी नहीं कर पाता और इसलिए किया रहें कि आप लोग को बल लगाना पड़ेगा तो हम ज्यादा कुछ ला क्याते हुए मंच पे भी जितरे हमारे पतदिकारी हैं सब लोगों से अप्ली करते हैं कि पार्टी लाइन पे सब लोग मिल करके एक जूठ हो करके काम करने का काम करें और बाकी सब ह अगर अनुमति हो तो विजय कमालब पहना दें दोनों हाथ उठा के पहना दें बहुत बहुत धन्यवाद जैहिन आज जिन्दावाद जिन्दावाद कब भूखिरार जिन्दावाद